शहर के सूप्रसित रोकडे ज्वालर्स की ओर से वेलेंटाइन्स वीक को बड़े ही उत्सा के साथ मनाते हुए वेलेंटाइन्स डे को खास थीम सेल्फ लव के साथ बड़े ही उत्सा के साथ मनाया गया जौरान कई तरह के गेम एक्टिविटी का भी आयोजन यहां किया गया पर आज का थीम है सेल्फ लव का तो बहुत ही अच्छा थीम है हम रोकड़े जुलर्स में हर साल इसमें वेलेंटाइन में आते हैं और बहुत इंजॉय करते हैं और यहां आने के बाद हमें ऐसा लगता ही नहीं है कि हम किसी शो रूम में गए है या कहीं जुलरी शॉप पे ग फोपुस्वास में प्यूंको प्यार देने में है हमना सब्याइट कि प्रिन करना है उन्हें तरफ धहान Weder सभी लेता है कि हम कभी अपने बारे में नहीं सोचते हैं जो लीकिन आज रोकडी जॉल활EC अपना थीम दिया है सेल्फ लव का तो रियल हमें अपने आपसे भी प्यार करना चाहिए और आज रियल में हमको ऐसा लग रहा है कि हम अपने आपसे बहुत प्यार कर रहे और स्पेशली आज का वेलेंटाइन दे हमारे लिए है थैंक्यू रोकडे जॉलर्स थैंक्यू पास नहीं एते है रोकडे ज्वेलर्स मदे आणी इतला अट्मोस्फियर खुब थान है नवीन नवीन कलेक्शन सस्ता आज में मजा ननन सोबत आली है आज वालेंटाइन डेया है आमचे हजबेंट्स तर बीजी आए ओफिस मदे तो आमी एकडे आलो शॉपिंग साथी तै मेरा नाम मेनु सहगल है और मैं मशालदी फायर ग्रूप है मेरा विमन्स का जो कि मैं इसकी फाउंडर हूं और मैं आज शुभांगीनी का बहुत थैंक्स करना चाहूंगी जिनोंने मुझे इन्वाइट किया है यहां पे वेलेंटाइन जे पर और शुभांगीनी ने जो ए कमेशंब के इसक्तुरलह भीकिनी दी का मतलब होता है कि वेल इंटेंशन ओक्या हम्यों जो भी वेलेंटाइन रखते हैं हमेशा दूसरों के लिए रखते है में जो अलबार शेलीली फायर networks में हमें ये मैसेज दे रहे हैं कि हमें कि कुद्पे लिए एक वेलेंटाइन गरो जो मशाल्दी फायर ग्रूप को मैं रिप्रेजेंट करती हूँ, मैं अपनी सारे विमन्स को यही मेसेज दूँगी कि हमें खुद से प्यार करना है, खुद से केर करना है, एंड वेलेंटाइन्स डे पे हमें दूसरों के साथ खुद का भी ख्याल करना है, तो थैंक यू सो आज रोकडे जोवलर्स मदे वेलेंटाइन डे सेलीबरेट करले आलो है, शुभांगी मडम ने आमाला इन्वाइट केले, आणी तेंचा हसा मनना है कि वेलेंटाइन मंजे एक प्रेमाचा काया मन्टत तला संदेश है, पंड तेंचा हसा मनना है कि तुम्ही स्वत्तावर प आज रोकडे जोवलर्स मदे वेलेंटाइन डे सेलीबरेट करते आलो है, तुम्ही या, आमी नवीन कलेक्शन आलो है, ते पहा, आणी तुम्हाला जर कई आवल्डतर में पर्चेस करा, आणी खुब सुन्दर कलेक्शन है इते, आणी आत्ता मी पाहिला, आणी काई सेलेक् आणी काई अबर्बनतू, मी नी ना नगरार्ये, आज तँम्हाला जर माला जरीबरेश इपांगी मडम नी चान आ पपर्चूनेडी दही पेसीलि, ओर आणी काई सेलेक्शन आणी इवेंट मेल ए सब्सक्राइब करने में आप सभी का जो पूरा पूरा साथ हमें मिलता है और सारी चीजे बहुत ही सरल तरीके से हो जाती है और प्यार का दिवार है प्यार के इस सेलिब्रेशन को हम कैसे भूल सकते हैं और जो यह सेलिब्रेशन है बिल्कुल अनोखे तरीके से हमने मराने की कोशिश की है सेल्फ लव इस स्पेशली होता है कि कुछ समय बाद या पहुत सारी चीजों के चलते हैं हम लोग न करना चाहूंगे कि जब आप खुद से प्यार करेंगे खुद से मोटिवेट होंगे खुद से स्ट्रॉंग होंगे और दूसरों को भी स्ट्रॉंग करेंगे और मोटिवेट करेंगे तो यह सबसे इंपॉर्टन पार्ट है मुझे लगता है कि हमें किसी कांसल की जरूरती न और हाउजी और प्राइस के लिए एक्साइटेट है उतनी ही और चुकि जब रोगरेज वेलस है तो वो एक एंजॉइमेंट और एक माहूल बनता ही मनोरेंजन का रिक्रम का और साथ ही आज वेलेंटाइन है तो वेलेंटाइन के आफसर पर हमने आज इंटर्डूस की है बहु किसे नहीं होता है और इस प्यारवरे पल में डायमंड तो बनता ही बनता है लेकिन जब डायमंड बोला तो डायमंड ऐसे आता है क्योंकि वह बहुत कॉसली सुनने में ही कॉसली लगता है लेकिन रोगरेज वेलस ने इंटर्डूस किया है पॉकेट फ्रेंडली डायमंड क और सब लोग एक दूसरी को गिफ्ट देना चाहते हैं तो इसका आपको बहुत सुन्दर कलेक्शन यहां पर मिलेगा और साथ ही जैसे कि आप देख रहे हैं डिफरेंट डाइब के जो आज की जनरेशन को पसंद आती है वो सारे कलेक्शन वो सारी जूलिरी वो सारे गिफ्ट आर्टिकल्स आप हमारे पास देखेंगे और मैं चाहती हूँ कि इस पूरे वीक को हमने बहुत ही खुबसरा तरीके से सेलिब्रेट किया है और आज Valentine's Day है और इस Valentine's को इस प्यार भरे पल को हमारी प्यारी बेरी सख्यों के साथ कुछ उनके अनुभावों को साजा करते हुए इस कारीक्रों को पूर्ण विराम देंगे Thank you so much तो हमने देखा कि रोकडेजवलर्स हमेशा ही नए थीम के साथ आता है हर पल को जो है हरतेवार को बहुत ही नए थीम के साथ और खुशियों के साथ मनाता है उसी तरह आज Valentine's Day भी बहुत ही आनोखे तरीके से self love इस थीम के साथ मना रहे है और हम देख रहे हैं कि यहां बहुत क्यारी ज्वेलरी लाई है आप भी आए और देखिए क्यामेरा परसें राजकुमार मोर के साथ मेक्षेति जादेश मुख बीस ये नियोज नातपूर